Hello friends, मैं नीतू आपका wecrackexam पे स्वागत करती हूँ। जैसे कि हम Haryana gk में जिलेवार परिचय के अकॉर्डिंग पढ़ रहे थे, आज हम हमारे नेक्स्ट ज़िले के बारे में बात करते हैं, jind district के बारे में। हम jind district की पहले हिस्ट्री, ज्योग्राफिकल एरिया और कल्चरल एक्टिविटी, कल्चर और जो हरियाणा एचएसएससी में इम्पोर्टेंट पॉइंट, इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो बार बार रिपीट होते हैं, आज हम उनके बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज का टॉपिक हिस्ट्री। जैसे कि हम जानते हैं कि जींद का संबंध महाभारत काल से है। कौरव और पांडवों का जो युद्ध होने वाला था, पांडवों ने युद्ध से पहले एक मंदिर का निर्माण किया था जिसका नाम था जयंती देवी का मंदिर, जिसका नाम था जयंती देवी का मंदिर। इसको हम युद्ध की देवी के नाम से भी जानते हैं। जो जयंती देवी का मंदिर है इसको हम युद्ध की देवी के नाम से भी जानते हैं। और जो ये जयंती देवी का मंदिर है इसके चारों तरफ एक नगर सा बस गया था जिसका नाम जयंतपुरी रखा गया था, जिसका नाम जयंतपुरी, जिसका नाम जयंतपुरी रखा गया था। ये जो जयंतपुरी नाम था ये धीरे धीरे टाइम के साथ बदलते बदलते आज इसको जींद के नाम से जाना जाता है। तो चलिए हम अपने सेकंड पॉइंट पे चलते हैं। सत्रह सौ पिचानवे ईस्वी में, क्या सत्रह सौ पिचानवे ईस्वी में जो राजा गजपत सिंह थे ना, मतलब राजा गजपत सिंह, राजा गजपत सिंह ने एक किले का निर्माण किया था जिसको हम गणपत के किले के नाम से जानते हैं और जिसको हम जींद का किला भी बोलते हैं। सत्रह सौ पिचानवे ईस्वी में, कब? सत्रह सौ पिचानवे ईस्वी में राजा गजपत सिंह ने किले का निर्माण किया था जिसको हम गणपत का किला भी कहते हैं और इसे जींद के किले के नाम से भी जानते हैं। लेकिन इसके तीन साल बाद सत्रह सौ अट्ठानवे ईस्वी में, सत्रह सौ अट्ठानवे ईस्वी में जो जॉर्ज थॉमस नाम के एक अंग्रेज था, एक जॉर्ज थॉमस नाम के एक अंग्रेज ने गण राजा गजपत सिंह के साथ युद्ध किया और जो ये लड़ाई हुई थी सत्रह सौ अठानवे ईस्वी में, इसमें राजा गजपत सिंह है ना जो, इसकी हार हुई थी और जॉर्ज थॉमस जीत गए थे। इसमें जॉर्ज थॉमस जीत गए थे। तो चलिए हम अपने थर्ड पॉइंट पे चलते हैं। अठारह सौ चौदह ईस्वी में, 1814 ईस्वी में एक विद्रोह हुआ था, जिसको हम जींद के विद्रोह के नाम से भी जानते हैं। जो ये विद्रोह है ये प्रताप सिंह ने, प्रताप सिंह के नेतृत्व में हुआ था। और ये किसके खिलाफ किया था प्रताप सिंह ने? किसके खिलाफ किया था? अंग्रेजों के, अंग्रे, अंग्रेजों के खिलाफ किया था प्रताप सिंह ने जो ये विद्रोह किया था। और इस विद्रोह में प्रताप सिंह का साथ दिया था, साथ दिया था प्रताप सिंह का किसने? फूल सिंह ने। फूल सिंह नाम का एक आदमी था जिसने प्रताप सिंह का साथ दिया था, लेकिन अंग्रेजों का साथ दिया था किसने दिया था अंग्रेजों का साथ? एक नाभा शासक थे, नाभा पटियाला शासक थे, पटियाला शासक थे और एक कैथल के शासक थे। इन तीनों ने अंग्रेजों का साथ दिया था और ये सारे प्रताप सिंह के खिलाफ थे। लेकिन इस विद्रोह में क्या हुआ, प्रताप सिंह की हार हो गई और जो अंग्रेज थे ये जीत गए, ये जीत गए। हार होने के बाद प्रताप सिंह है, हारने के बाद ये लाहौर चले गए। लेकिन लाहौर जाने के बाद क्या हुआ, रणजीत सिंह ने इन्हें पकड़कर अंग्रेजों को सौंप दिया। तो फ्रेंड्स ये थी जींद की हिस्ट्री। ये first point, second point, third point जो कि इम्पोर्टेंट है जींद की हिस्ट्री में, जो इम्पोर्टेंट है वे ये तीन पॉइंट हैं मेन मेन इम्पोर्टेंट, जो कि एचएसएससी इसमें से बार बार क्वेश्चन पूछती भी है और आगे भी पूछेगी। तो चलिए आगे देखते हैं इसकी स्थापना। एक नवंबर 1966 को इसकी स्थापना हुई थी और जिस टाइम पे इसकी स्थापना हुई थी सात जिले अस्तित्व में आए थे, जिनमें से जींद जिले का क्षेत्रफल सबसे एरिया में जींद जिला सबसे छोटा था। अगर हम इसके एरिया की बात करें, इसका क्षेत्रफल है 2702 किलोमीटर स्क्वायर और इसका जो हेड ऑफिस है जींद का वो जींद में ही है। तो चलिए अब बात करते हैं हम तहसील की। तहसील की जींद, सफीदों, नरवाना, जुलाना, उचाना और अलेवा, ये छह इसकी तहसीलें हैं। लेकिन इनमें जो सफीदों है इसको हमें सर्प दमन के नाम से भी पहले जाना जाता था। किसके नाम से जाना जाता था? सर्प दमन के नाम से जाना जाता था। क्यों जाना जाता है? महाभारत काल के युग में एक जन्मेजय थे, उनके पिता का नाम था परीक्षित, जिसको सांप ने डस लिया था और सांप के डसने के कारण परीक्षित की मृत्यु हो गई थी। और जब जन्मे जन्मेजय ने अपने पिता की मौत का बदला लेना था तो उन्होंने एक सर्प दमन यज्ञ किया था, जिसमें उन्होंने बहुत सारे सांप सांपों की आहुति दी थी, जिसके कारण सफीदों का नाम सर्प दमन पड़ गया था। लेकिन आज इसका सर्प दमन नाम चेंज होकर सफीदों के नाम से जाना जाता है।
और चलो हम इसके खंड की बात करते हैं। जो ये छह तहसीलें हैं, जो ये छह तहसीलें हैं, ये छह की छह तहसीलें खंड में आते हैं, लेकिन इसमें सिर्फ दो और ऐड होंगे, पिल्लू खेड़ा और कला। खंड कितने हैं? आठ, और तहसीलें कितनी हैं? छह। और हम इसकी जनसंख्या की बात करें, इसकी जनसंख्या कितनी है? तेरह लाख चौंतीस हजार एक सौ बावन। इसकी जनसंख्या है तेरह लाख चौंतीस हजार एक सौ बावन। और अगर हम इसके लिंगानुपात की बात करें, एक हजार पुरुषों पे आठ सौ इकहत्तर महिलाएं हैं। और इसका जो जनघनत्व है वो चार सौ चौरानवे व्यक्ति प्रति किलोमीटर स्क्वायर है। और साक्षरता दर, और जींद जिले की, हमारे जींद जिले की जो साक्षरता दर है वो seventy one point forty four percent है। तो चलिए हम मेलों के बारे में बात करते हैं। हर जींद जिले में ये पांच मेले इम्पोर्टेंट है। हटकेश्वर का मेला जो कि हाटगांव में मनाया जाता है। बिलसर का मेला ये हंसैडर नामक गांव में मनाया जाता है। सच्चा सौदा मेला ये सिंहपुरा में मनाया जाता है। और धमतान साहिब मेला ये धमतान में है जो कि नरवाना में पड़ता है। और राम रायद का मेला रामराय गांव में है। और जो धमतान साहिब का मेला है ये सिख और हिंदू एकता का प्रतीक माना जाता है और ये हर पूर्णमासी को ये मेला लगता है। चलिए अब हम बात करते हैं इसके विशेष तथ्य की और पर्यटन स्थल की। विशेष तथ्य, हार्ट ऑफ हरियाणा। जींद को हार्ट ऑफ हरियाणा कहते हैं। क्यों कहते हैं? इसे हरियाणा का हृदय भी कहते हैं, हार्ट ऑफ हरियाणा, क्योंकि यह हरियाणा के बिल्कुल सेंटर में है और इसके साथ सात जिलों की सीमा लगती है। जींद एक इकलौता ऐसा डिस्ट्रिक्ट है जिसके साथ सबसे ज्यादा डिस्ट्रिक्ट की सीमा लगती है, सात जिलों की सीमा लगती है। और एक पंजाब के संगरूर जिले की सीमा भी जींद के साथ लगती है। जयंती पुरातत्व संग्रहालय, इसकी स्थापना 28 जुलाई 2007 को हुई थी और इसकी स्थापना, इसका उद्घाटन किसने किया था? ए आर ए आर किदवई ने, ए आर किदवई ने इसकी, इसका उद्घाटन किया था। हम अब बात करते हैं इसके पर्यटन स्थल की। इसके जो मेन इम्पोर्टेंट पर्यटन स्थल हैं वो ये हैं बुलबुल झील और रानी तालाब। जैसे कि रानी तालाब, उसके बीच में ही एक भूतेश्वर, एक मंदिर है, मंदिर की स्थापना की गई थी जिसको हम भूतेश्वर मंदिर के नाम से जानते हैं। हरियाल, यह एक रेस्ट हाउस है। और पांडु पिंडारा, यह एक बहुत ही फेमस जगह है, आप सभी इसे जानते होंगे। इसका संबंध भी महाभारत काल से है। पांडवों ने 12 साल तक सोमवारी अमावस्या की, जिसे हम सोमवारी मूस कहते हैं हमारी आम भाषा में, इसकी प्रतीक्षा की थी इन्होंने 12 साल तक अपने पूर्वजों के पिंडदान करने के लिए।
तो इसलिए पांडु पिंडारा को हम मिनी छोटा हरिद्वार, मतलब हमारे हरियाणा का हरिद्वार भी कहते हैं। और पांचवा और लास्ट है हमारा हर्बल पार्क। तो दोस्तों फ्रेंड्स, ये थे हमारे पर्यटन स्थल और विशेष तथ्य। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। अगली क्लास में फिर मिलेंगे हम हमारे नए टॉपिक के साथ। तो आप हमारी वीडियो को देखते रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए, लाइक share ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।